तो करनाटक हिजाब मामले पर आपको अपडेट बता देते हैं करनाटक पैसले को चिनौती देने वाली अर्जी पर सुप्रीम कोट ने सुनवाई से इंकार कर दिया है। सुप्रिम कोट्ट ने कहा है कि करनाटक हाई कोट की सुनवाई पर सुप्रिम कोट की नजाद है। वकील देवदत कामत की दलील पर Сीजे आई ने कहा है कि अभी हाई कोट को यह मामला सुनने दिया जाए। SG ने कहा कि जब ओर्डर ही नहीं आया है तो कैसे चिनौती दी जा रही है इसे राजनितिक और भार्मिक नहीं बनाये जाना चाहिए ये बात सुप्रिंग कोट में कही है SG तुशार महता को बीच में रोकते हुए CJI ने कहा कि हम सभी नागरिकों के मौलिक अधिकारों के संद्रक्शन के लिए बैठे हैं समुचत समय आने पर हम सुनेंगे तो मामला पहले हाई कोट में पहुचा उसके बाद याजिका दाखिल कर दी गई सुप्रीम कोट में किकल करनाटक हाई कोट ने अंतरिम आदेश दिया था निर्देश ये दिये गए थे कि धर्मिक पोशाख पहनने की जद न करें चात्र स्कूल कॉलिश खुडने के भी नर्देश दे दिये गए थे लेकिन मामला पहुच गया सुप्रीम कोट और पूरी तरह से साफ कर दिया है कि मामला अभी पहले हाई कोट ही सुनेगा उसके बाद समुचित समय आने पर सुप्रीम कोट भी ये मामला सुने के लिए तयार है हम सभी नाग्रिकों के मौलेक अधुकारों के संदक्शन के लिए बैठें हैं यह बात सुप्रीम कोट ने कही है तो राजनितेक और धार्मिक इस मामले को नहीं बनाया जाना चाहिए इस बात पर जोड़ दी है सुप्रीम कोट ने SD ने कहा है कि जब ओर्डर ही अभी नहीं आया है तो कैसे चुनौती दी जा रही है यह मामला सुप्रीम कोट में क्यों पहुँचा दिया गया है वकील देवदत कामत की दरीन पर सीजे आई ने कहा कि अभी हाई कोट को यह मामला सुनने दिया जाए और उचित समय आने पर हम भी यहाँ पर बैठे हुए है नागिकों के मौलिक अधिकारों के संरक्षिन के लिए तो करनाटक हाई कोट की सुनवाई पर सुप्रीम कोट की नजर है मामले को हाई को सुनने दिया जाए यह सीजे आई ने कहा है तो हिजाब का ये पूरा विवाद किस तरह से सुप्रीम कोर्ट में पहुँच चुका है तुशार महता सॉलिर सिट जैनुर ने कहा है कि जब ओर्डर ही नहीं आया है तो कैसे इस मामले को चुनौती दी जा रही है इसे राजनितिक और धार्मेक नहीं बनाया जाहिए और ये भी कहा है सीजे आई ने कि नागरिकों के मौलिक अधिकारों के संद्रक्षन के लिए बैठे हैं समय आने पर हम सुनें तो करनाटक हाई कोट ने कल अंतरिम आदेश जारी किया था जिसके तहत धार्मिक पौशाक पहनने की इजाज़त नहीं दी गई थी कि छात्म को इसकी जद नहीं करनी चाहिए लेकिन ये विवाद आप देखिए किस तरह से देश के कई हिस्सों में फैल चुका है दिल्ली से लेकर मालेगाव, उडुपी, हैदराबाद, चैननाई सब जगह इस मामले को लेकर हम देख रहे हैं किस तरह से विरोध प्रदर्शन किये जा रहे हैं तो शुरुआज जो हुई थी, वो हुई थी करनाटर के उडुपी में एक कॉलेज में जब वहाँ पर छे चात्राएं हिजाब पहर कर पहुच गए थी लेकिन उन्हें वहाँ आने से रोका गया था, उन्हें कहा गया था कि जो ड्रेस कोड है वही वो वहाँ पर लागू होगा उसके बाद धीरे-धीरे हिजाब को लेकर ये विरोध प्रदर्शन जो हैं वो देश के कई हिस्सों में आपको इस वक नज़र आ रहे हैं ये मैप के जरी हम आपको दिखा रहे हैं कि इसका असर कहां कहां पड़ा है दिल्ली, मालेगाव, कोलकाता, हैदरबाद, शेन्य, उडूपी, मंडिया यहां पर जो मुस्लिम छात्राएं हैं वो हिजाब पहन कर निकल रही हैं इसमें सबसे पहले तो कॉंग्रेस पार्टी ने यूनिफॉर्ण पर मिसिन्फॉर्ण करने की कमपेंच चलाई उसके बाद पाकिस्तान ने अपने पाखंडी परियासों से जो है वो भारत के जो समावेशी सोच है जो संस्की थे उसको बदनाम करने की कोशिश की और अब पहले हिजाब फिर किताब का स्ट्रीट का हुर्दंग ये शुद रूप से उस तालिबानी मानसिक्ता से गरसित ये कोशिश है कि जो मुस्लिम बच्चिया हैं उनको मेन स्ट्रीम एजूकेशन से मुक्धारा की शिच्चा से मदरसों के कुवे में पेग दो किसी भी समाज का इस देश में वो तो यही है कि जो चाहे पहने जो चाहे जैसे चाहे आप ड्रेस अप हो आप कितने कपड़े पहनना चाहें उतने पहने जब संविधानम को यह आजादी देता है तो फिर यह विवाद क्यों और यह विवाद हमारे सोसाइटी में डिविजन बढ़ा रहा है जहां एकता होना चाहिए, जहां एकात्मता होना चाहिए, बंदूता होना चाहिए, वहां हमारे पास हम अपने शिक्षन शेत्र में ये विश फैला रहे हैं, ये बहुत खराब बात है तो मुक्तार अबस नक्वी कह रहे हैं कि ये तालिबानी मानसिक्ता है, वहीं आपने सुना, NCP सांसत फौजिया खान ने का है कि शिक्षा में राजनीती नहीं होनी चाहिए, लेकिन जो भी हम देख रहे हैं कि मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुँच चुका है, इस वक्त हैं, राजू राज, अभी तो अंतरिम आदेश ही जारी किया था करनाटक हाइपोर्ट में सुनवाई चल रही है, फिर ये इतनी हड़बडा हड क्यूं कि मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुँच जाता है, और सुप्रीम कोर्ट को ये कहना पड़ता है, कि अभी तो मामला च चल रही है, और सुम बार इस पूरे मामले में अगली सुनवाई होगी, और करनाटका हाइपोर्ट ने अंतरिम रोक लगा रखती है, और उसके पाफ्यूद भी याचिका है, सुप्रीम कोर्ट में डाली गई है, दो याचिका है, डाली गई है, मिमान सब पहले, बीबी स्र करनाटका हाइपोर्ट से दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में डाली गई है, तो कल सुप्रीम कोर्ट ने कल ही अपनी इरादा साफ कर दिया था, उन्होंता कहना था कि इस पूरे मामले की सुनवाई चल रही है, आप करनाटका हाइपोर्ट का आदेश आएगा, उसके बाद हम इस कर दिया गया, उसके बाद करनाटका हाइपोर्ट का कल साम में जो और आया, उसने अपनी यार्चिका पर अंतिम रोक लगा दी, उसके बाद फिर करनाटका के कुछ मुस्लिम संगठनों और आरिफ खान है, जिनके तरफ से के फिर से इस यार्चिका को चुनौती गई, जिस करनाटका हाइपोर्ट के बड़ी बैंच में इस पूरे मामले की सुनौई चल रही है, तो हम उसके रोक पर उसके आदेश को देख लेना चाहेंगे, उसके बाद हम इस पूरे मामले में सुनौई करेंगे, वहीं सुसार महता की तरफ से ही का गया कि पूरे मामले को राजनि करनाटक हाइपोर्ट के इस पूरे मामले में खूर रही है, और क्यों यह हंगामा किया जा रहा है, जितेंद्र शर्मा भी इस वक्त हमारे साथ हैं उड़ूपी से, जितेंद्र अब जब अंतरिम आदेश ही आया था, अभी करनाटक हाइपोर्ट में सुनौई चल रही है, और करनाटक हाइपोर्ट के इस पश्च कर दिया कि धार्मिक पुषाक की जिदाप ना करें, फिर सुप्रीम कोर्ट में यह चिनौती देना, अभी इतनी हड़ बढ़ाहत आखिकार क्यों है, और यह जो अंतरिम आदेश आया है करनाटक हाइपोर्ट का, उसको लेकर उड़ की PFI की Student Organization है, PFI की जो Political Party SDPI और उसकी Student Organization है Campus Front of India, यह शुरुआत से ही इस पूरे मामले को बैक कर रहे हैं, बैकिंग दे रहे हैं इन स्टुएंट्स को और इस पूरे मामले को तूल पकड़वा रखा है, जब शुरुआत में ही हमने इस पूरे मामले को लेकर के बात की थी उन चात्राओं से और Campus Front of India से जो इनकी मदद कर रहा है, तब हमने सीधा सवाल ये पूछा था कि अगर हाई कोट, क्योंकि हाई कोट में वो गए हैं, अगर हाई कोट उनके खिलाफ फैसला देता है, यानि कि जो सरकार ने सरकुलर निकाला है कि स्कूल में सिर्फ और सिर्फ यूनिफॉर्म पहन करके ये आना होगा, किसी भी तरह के धार्बिक पैदान को पहनने की मनजूरी नहीं दी जाएगी, तो क्या वो इस फैसले को मानेंगे, तब ही उन्होंने ये साफ कर दिया था कि अगर उनके खिलाफ फैसला आता है, तो इस बात को वो बिलकुल नहीं म पहजाब वाले मुद्दे को ना सिर्फ उडोपी और बलकी करनाटक, बलकी देश पर में फैला देना है, और हम देख रहे हैं कि ये मामला ना सिर्फ देश के अलग अलग सहरों तक पहुँच चुका है, बलकी जो देश विरोधी ताक्ते हैं, या देश के खिलाफ काम करने पहुचे थी, उसी दोरान भी सुप्रीम कोट में इस फैसले के खिलाफ लेकर के कि सुप्रीम कोट इस मामले की सुनवाई करें, कपिल सिब्बल जो है मामले को लेकर पहुचे थे, सुप्रीम कोट ने तब भी साफ कर दिया था कि करनाटक हाई कोट में सुनवाई चल रही ह पहले वहां से फैसला आजए उसके बाद आगे देखा जाएगा लेकिन उसके बाद जब बड़ी बैंच यानới की तीन जजो की बैंच इस मामले की सुनवाई कर रही थी और उन्होंने कहा कि समवार से इस पूरे मामले को लेकर के सुनवाई होगी और तब तक